आप भी चाहते हो कहीं जाते समय आपकी स्किन बिल्कुल चमकती रहे, दमकती रहे, आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगो, लगे कि आपने तुरंत ही फेशियल करा के आया है, बट तुरंत फेशियल कराने के बाद वो चमक नहीं आती। में कुछ चीज़ें मिक्स करके लगाने से ना ब्लीच से ज़्यादा गोरी, फेशियल से ज़्यादा निखार आता है।
Hi friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स आप लोग कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी लाइफ में मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में आपको बताऊंगी नींबू। नींबू से आप अपनी स्किन पे फेशियल से ज़्यादा ग्लो कैसे पा सकते हो, ब्लीच से ज़्यादा चमकदार गोरी त्वचा कैसे पा सकते हो, तुरंत ही कैसे पा सकते हो। जी नींबू में आपको सिर्फ कुछ चीज़ें ऐड करनी है, उसके बाद इसका जादू आपको देखना है कि आपकी स्किन को कैसे ही लाइट करता है, ब्राइट करता है और आपकी स्किन को क्लीन करता है। ठीक है, आपकी स्किन के ऊपर जो डेड स्किन जमा है ना उसे कैसे क्लीन करता है, तुरंत ही आपको इसके रिजल्ट मिलने वाले हैं। और इस रेमेडी को आपको वीक में सिर्फ दो बार यूज करना है, इससे ज़्यादा आपको यूज नहीं करना है। बट आपको लग रहा है कि आपकी स्किन पे डेड स्किन निकल नहीं रही है और आपकी स्किन डल सी लग रही है, चमक नहीं है और कहीं आपको जाना है, तो आप इसे सिर्फ दस मिनट करके देखना आपकी स्किन कितनी ज़्यादा ब्राइट लगती है, एक चमक आ जाती है। ठीक है, और ये जो रेमेडी है आप अपनी कोहनी पे, अपने नेक पे, अपने हाथ पे, अपने पैर पे, जहाँ भी लगता है कि आपकी स्किन डार्क हो चुकी है, हाथ पैर आपके काले पड़ गए हैं, क्या होता है ना पानी में काम करके, आ, कपड़े धुल के, बहुत सारे काम होते हैं हम लोग को ना, वो काम करके हमारी स्किन जो ऊपर होती है एक तो रूखी हो जाती है और साथ ही हमारी स्किन पे मैल जमा हो जाती है और स्किन डल सी हो जाती है। ये प्रॉब्लम है तो आप अपने हाथों पे करके देखना। इस रेमेडी को सभी यूज कर सकते हैं, आप गर्ल्स हो बॉयज़ हो सभी यूज कर सकते हैं। गर्दन के लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी है, जो नेक हमारी काली पड़ जाती है, लाइनें पड़ जाती हैं, उसके लिए और कोहनी के लिए रेमेडी बहुत ही अच्छी है। ठीक है, इसे आप फेस पे भी लगाओगे, फुल बॉडी पे भी लगाओगे, बट यहाँ मैं आपको कुछ एडवाइस देना चाहती हूँ, इसे कौन यूज करेगा कौन यूज नहीं करेगा। ठीक है, कि बाद में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो कि हमें फर्स्ट एडवाइस ये है कि नींबू आपको सूट करता हो तब आप इसको यूज कीजिएगा, आपको पता होगा कि नींबू आपकी स्किन को सूट करता है या नहीं करता है। ठीक, तो दूसरी एडवाइस ये है कि इस रेमेडी को जो आज मैं बताने जा रही हूँ इसे आपको शाम को करना है, रात में सोने के पहले, मतलब एक दो घंटे पहले आपको इसे करना है, क्योंकि इसे करने के बाद आपको धूप में नहीं जाना है। क्या होता है ना, जब भी हम नींबू अपने फेस पे यूज करते हैं और धूप में निकल जाते हैं, डायरेक्ट हम सनलाइट हमारे फेस पे पड़ती है तो हमारी स्किन जल जाती है। तो ये सारी प्रॉब्लम ना हो इसलिए आपको इस रेमेडी को शाम को करना है। तीसरी एडवाइस ये है कि अगर आपके फेस में मुहासे हैं, बड़े वाले हैं, पानी वाले हैं, कैसे भी मुहासे पिंपल्स हैं, तो आप इसे यूज नहीं करोगे। ठीक है, तो चलो फटाफट देख लेते हैं इस रेमेडी को बनाते कैसे हैं, इसे यूज कैसे करते हैं। पहले आप लोग से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो, कई बार आए हो और आपको मेरे वीडियो अच्छे भी लगते हैं यार, फिर भी आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो please subscribe my channel, bell icon को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मैं कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलता रहे। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो बबीता राज के नाम से। चलो फटाफट देख लेते हैं।
एक नींबू लेना है, बीच से इसे कट कर लेना है। नींबू ब्लीचिंग एजेंडा है, स्किन को ब्लीच करता है और स्किन को लाइट करता है, ब्राइट करता है। इसमें विटामिन सी होता है और ये फेयर एजेंडा भी आप कह सकते हो, ठीक है। आपने इसे यूज़ किया ना, अगर आपकी स्किन को सूट कर रहा है तो आप इसके बहुत बड़े फ़ैन भी हो जाओगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने नींबू के दो हिस्से कर लिए हैं, ऐसे आपको दो हिस्से कर लेना। और यहाँ पे बाउल ले लिया, नींबू का जो एक हिस्सा कट हमने किया उसका रस हम यहाँ निचोड़ लेते हैं, ठीक है। ऐसे आपको भी रस निकाल लेना है, जूस रस जो भी आप बोलते हो, इसे निचोड़ निचोड़ के आपको निकाल लेना है, ठीक है। और इसमें आपका जो बीज है उसे भी निकाल के बाहर कर देना है अगर आपको <laughs> प्रॉब्लम हो रही है तो। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसका रस पूरा निकाल लिया। ये लगभग वन स्पून होगा, एक बड़ा स्पून है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो नींबू आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये आपके एक्स्ट्रा ऑयल को कम करता है और आपकी स्किन को ऑयली नहीं होने देता है, ये देखो, ठीक है। और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो भी मैं बताऊंगी इस रेमेडी को आपको कैसे यूज करना है। अब यहाँ पे हमको लेना है शुगर पाउडर, ठीक है। शुगर पाउडर लेना है और ये आपको लेना है, ये देखो मैं इतना ले रही हूँ, और इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। चीनी है, घर में जो चीनी होती है उसे आपको दरदरा पीसना है, फाइन पाउडर नहीं होना चाहिए, हल्की खड़ी होनी चाहिए और इसमें आपको मिक्स कर लेना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया। अब इसमें आपको क्या ऐड करना है, आपको जो ऐड करना है लेना है कॉफ़ी। जी हाँ, आप जो भी कॉफ़ी पीते हो किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हो। ये लेना आपको वन स्पून, तो मैं यहाँ पे यहाँ पे वन स्पून लेते हैं। तो कॉफ़ी हमारे स्किन पे तुरंत ही असर दिखाता है, हमारी स्किन को लाइट करता है, ब्राइट करता है और साथ ही हमारी जो डेड स्किन होती है ना फेस पे या कहीं भी, तुरंत ही निकालता है। फिर इसके आप इसको यूज़ करोगे तो ही आप इसके रिजल्ट देखोगे, तभी आप कहोगे वाकई बहुत अच्छी रेमेडी है। और इसे आपको डाल के मिक्स कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आपको क्या मिक्स करना है, आपको हनी लेना है वन स्पून, ठीक है। और थोड़ा सा आपको ग्लिसरीन या कोकोनट ऑयल ले सकते हो, ठीक है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्सिंग आपको बहुत अच्छे से करना है। और ये देखो ये इस तरह हो गया ना, तो अब इसे फेस पे लगा के दिखाते हैं इसके रिजल्ट कैसे हैं, इसे लगाना कैसे है।
सबसे पहले आपको फेस वॉश कर लेना है। फेस वॉश करने के बाद आपको रोज़ वाटर लेकर के फेस को डीप क्लीन करना है, क्योंकि आप नींबू लगाने जा रहे हो तो आपके फेस पे कहीं ईचिंग ना हो। वैसे जिसके फेस पे ईचिंग नहीं होती, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, वही इस रेमेडी को यूज करेगा। और इसके बाद आपको अप्लाई कैसे करना है वो भी बताती हूँ। हर टाइप के स्किन के लोग इसे कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो भी मैंने बताया इसे कैसे करना है। आप टीनेजर में हो, मतलब आपकी एज सोलह साल कंप्लीट हो चुकी है तो ही आप इस रेमेडी को यूज करना, ठीक है। आपको दूसरा जो नींबू था ना उसमें डिप करना है, आपने दो हिस्से किए थे और पूरे फेस पे जैसे सर्कुलेशन मोशन में मसाज करना है। स्क्रब का काम करेगा ये, स्क्रब होगा, आपकी स्किन की सारी डेड स्किन निकलेगी, आपकी स्किन चमकदार होगी, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स भी निकल जाएंगे आपकी। आपकी स्किन इतनी ज़्यादा क्लीन होगी ना कि आप फेशियल करने के बाद भी वो चमक तुरंत नहीं पाते हो फेस पे, क्योंकि जब हम फेशियल कराते हैं तो हमारे फेस पे जो ग्लो आता है वो सात से आठ घंटे के बाद आता है। बट ये रेमेडी यूज करते हैं आपकी स्किन पे एक अलग सा ग्लो आता है, एक्स्ट्रा ग्लो आता है, आपकी स्किन डीप क्लीन होती है, चमकदार होती है। और आप इस रेमेडी को वीक में दो बार यूज कर रहे हो तो आपकी स्किन फेयर भी हो जाती है, क्योंकि जो नींबू होता है ब्लीचिंग एजेंटा है, ब्लीच का काम करता है। अब आपको क्या करना है, जो रेमेडी आपकी थोड़ी सी बची हुई है उसमें आपको डालना है चावल का आटा। आपके पास बेसन हो तो आप बेसन भी ऐड कर सकते हो। दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। फिर इसे पूरे फेस पे और जहाँ भी आप इसे लगा रहे हो सर्कुलेशन मोशन में हल्के हाथों से मसाज करते हुए पूरे फेस पे इसे फेस पैक की तरह लगा लेना है, ठीक है। और इससे क्या होगा ना, जो भी डेड स्किन या ब्लैक हेड्स नहीं निकल रहे हैं वो तो निकल ही जाएंगे, और स्किन पे जो भी मैल जमी है ना <laughs> वो निकल जाएगी और स्किन पे एक अलग सी चमक आने वाली है। इसे एक बार यूज़ करके देखना, फिर मुझे कमेंट ज़रूर करना कि ये रेमेडी आपको कैसी लगी। और यहाँ पे इसे सूखने देना है, पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे। जब ये सूख जाएगा तो आपको एक कॉटन का कपड़ा लेना है, हैंकी लेनी है, ठीक है, और उसे पानी में डिप करके निचोड़ के और जैसे मैं निकाल ली उसे ऐसे आपको निकालना है। अगर आपके ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स ज़्यादा हैं, ठीक है, नहीं है तो आपको नॉर्मल पानी से फेस को क्लीन कर लेना है। और फेस क्लीन करने के बाद जब आप अपने फेस को आईने में देखोगे तो आपके चेहरे पे एक स्माइल होगी, फिर आप मुझे याद करोगे। ये देखिए मैं कैसे बता रही हूँ, जो भी आप कपड़ा लियो ना, सर्कुलेशन मोशन में धीरे धीरे मसाज करके निकालना। अगर आपकी कोहनी बहुत ज़्यादा काली है, नेक बहुत ज़्यादा काले हो गए हैं, मैल जमा हो गई है। उसके बाद यहाँ देखिए मैंने फेस को नॉर्मल पानी से फेस को क्लीन कर लिया है। फेस वॉश का यूज आपको नहीं करना है, तीन से चार घंटे के बाद करना है। और इसके बाद आपको फेस ऐसे नहीं छोड़ना है, एलोवेरा जेल हो या कोई भी मॉइस्चराइज़र हो, आपको फेस पे अप्लाई करना है, मसाज करना है। और फिर उसके बाद आपको कमेंट करके मेरे को बताना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चलती हूँ, फिर मिलती है एक नई वीडियो के।